नमस्ते दोस्तों लॉकडाउन की वज़े से सब कुछ बंद हो गया है सिर्फ जो जीवन आवश्यक वस्तुएं हैं वो ही मिल रही है और दारू ये कुछ लोगों के लिए जीवन आवश्यक वस्तु होने के भावजूद वो आसानी से नहीं मिल रही है कुछ लोग ब्लैक में भी ज़्यादा पैसे दे के दारू पी रहे हैं और कुछ लोग जिनका काम है कि दारू के विविद फाइदों के बारे में लोगों को बतलाना उन्होंने सोशल मीडिया पे अलग अलग जग फैला भी दिया कि दारू पीने से कोरोना वाइरस मर जाता है तो इसी लिए काफी लोगों को बहाना भी मिल गया पर ये जो दारू बेचने की और खरीदने की प्रक्रिया है इसमें जो कोरोना से लड़ने की हमारे लॉगडाउन की स्ट्रेजी है उसको नुकसान हो रहा है और ऑफकॉर्स कि डब्लू एचो ने भी स्वश्टी करण दे दिया जाक्तिक आरोग्य संगठना ने भी स्वश्टी करण दे दिया कि दारू पीने से शरीर की रोग प्रतिरोधक शमता कम हो जाती है और इसलिए कोरोना, टीबी, निमोनिया ऐसी अलग-अलित बिमारियां की शक्यता कम नहीं, शक्यता बढ़ जाती है तो दारू के अलग-अलग नुकसानों की वज़े से और क्योंकि दारू मिल नहीं रही आसानी से बहुत सारे लोग दारू छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं या फिर उसकी याद में तड़प रहे हैं तो इस कठिंग समय में दारू प्रेमियों की मदद करने की एक विनम्र कोशिश इस वीडियो के माध्यम से हम कर रहे हैं तो दारू प्रेमियों को हम बेजिकली तिन केटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं पहले जिन्हें अब तक उसकी आदत नहीं लगी है दूसरे जो बुरी तरह उसमें फस्ट चुके हैं तो अगर दारू नहीं मिले तो उनके हाथ थर-थर करते हैं उनको नीम नहीं आती है बेचैन हो जाते हैं पर उन्हें कोई बड़ा नुकसान नहीं होता और तीसरी कैटेगरी की जिन्हें दारू नहीं मिलने पे काफी नुकसान होता है उन्हें फिट आ सकती है या कुछ लोगों को डिलिरियम नाम की एक घंबिर मानसिक स्तिती में वो जा सकते हैं तो इस तीनो स्टेजिज का हल अलग-अलग है पर हल के बारे में चर्चा करने से पहले मैं सभी दारू प्रेमियों से एक निविदन करना चाता हूँ कि लॉकडाउन के इस सुनहरे अवसर का फाइदा ले और शराब को छोड़ने का एक धुरुड संकल्प करे पर अनिक लोगों को लगता है कि दारू से खासकुछ नुकसान होता ही नहीं है तो फिर क्यूं छोड़े इसलिए सबसे पहले तो मैं कुछ तथ्य आपके सामने रखना चाता हूँ पहला, हर साल दारू की वज़े से 30 लाख लोग मर जाते हैं मतलग, हर 10 सेकेंड में एक दारू प्रेमी अपनी प्रेमी का की वज़े से मौत के घाट उतर जाता है दूसरा, हमारे समाज में जितने भी मर्डर्ज हो रहे हैं, खुन उसमें से 18 प्रतिशर्ट मर्डर, दारू की वज़े से जो सही गलत सोचने की शमता चली जाती है जाती कारोग्य संगठना के अनुसार जितने लोग टीवी से मरते हैं, उसमें से 20 प्रतिशर्ट दारू की वज़े से मरते हैं और पांचवा, दारू की वज़े से जो लिवर विगड़ता है, एक्सिडन्स होते हैं, हाट अटेक, कैंसर, नौकरी चली जाती है, परिवारिक सुख चला जाता है, समाज में बेजजती हो जाती है, तो यह सब तो आपको पताईए है पर कुद्रत का करिश्मा ऐसा, कि हर दारू प्रेमी कोई धुरूड विश्वास होता है, कि मुझे इसकी आदत नहीं लगने वाली, मैं तो आज इवन कंट्रोल में ही पीने वाला हूँ दोस्तों, हर वो इंसान जो आज दारू से बरवाद हुआ है, एक जमाने में कंट्रोल पार्टी ड्रिंकर था कंट्रोल में पीना ये पूरी तरह हमारे हाथ में नहीं है, आदत लग जाना ये दारू, सिगरेट, ब्राउन शुगर, इन पदार्थों का गुण धर्म है किसी को रिस्क जादा है, किसी को रिस्क कम है, बट कोई भी इंसान जो दारू को हाथ लगाता है, उसे ये आदत लग सकती है अंदाजे से 10 से 15 प्रतिशद लोग जो दारू को हाथ लगाते हैं, उन्हें दारू खून के आसू रुलाती है पर आप कहोगे कि 85 प्रतिशद लोग को तो कोई तकलीफ बड़ी तकलीफ नहीं होती हाँ बिल्कुल से ही बट दोस्तों सोचिए अगर कोई चीज करने से 15 प्रतिशद धोका है कि आपको और आपके परिवारों वालों को बाद में बहुत पस्ताना पड़े तो क्या ये रिस् Global Burden of BC Study नामक एक रिपोर्ट बनता है जो दुनिया भर में होने वाले रिसर्च को पढ़ने के बाद बनाया जाता है उसके नुसार जो 15 से 49 उम्रक के बीच का युवावर्ग है उन लोगों को बिमारी और मौत की और धकलने वाले जो रिस्क फैक्टर्स है उनमें सबसे पह या तंबाकू लेना और फिर आता है मुटापा, हाई ब्लड प्रेशर बागी दोस्तों एक साइक्याट्रिस्ट होने की वज़े से मैंने बहुत सारे परिवारों को इस नशे में डूपते हुए देखा है आपके परिवार के साथ ये मत होने देना और अगर आपको अल्रीडी इसके प्यार में आप फस चुके हो तो इस दलडल से बहार निकलने का एक बहुत सुनहरा मौका लॉकडाउन आपको दे रहा है कैसे कुछ रिसर्चरस का मानना है कि व्यसनमुक्त केंद्रम में जाकर कुछ लोग जो दारू छोड़ देते हैं उसका एक सबसे बड़ा फैक्टर है एक सुरक्षित वातावरत वहाँ पर कितनी भी इच्छा हो जाए आजुबजोदारों मिलती ही नहीं है तो जख मारके छूटी जाती है और ये जहर कुछ दिनों तक अगर अंदर ना जाए तो मन और शरीर उसकी गुलामी से बाहार आने लगते हैं हातों की थर-thर बंद हो जाती है मन शान्त हो जाता है दिमाग फिर से पट्री पे चलने लगता है और जीवन में एक नहीं आशा निर्माण होती है तो ये जो सुरक्षित वातावरण है अब लॉकडाउन की वज़े से आप सबको उपलब्द है वो भी व्यसनमुक्ती पैसे भरे बगएर और दूसरा अगर आप दारू और सिगरेट छोड़ देते हो तो करोना से अपकी मौत होने की शक्यता भी कम हो जाती है तो दोस्तों मैं निवेदन करूंगा कि प्लीज ब्लैक में दारू खरीदने की कोशिश या हाथबटी की दारू खरीदने की ना करें इनफेक्ट घरनी भी जो दारू है उसे फेक दें इस लट से छुटकारा पाने का समय आ गया है और अफकोर्स लॉकडाउन को भी सक्सेस्फुल बनाना है तो अब मुद्दे पर आते हैं कि दारू के विरह में जो तकलीफ होती है उसका क्या करें तो कैटेगरी वन अगर आपको आदत नहीं लगिये और सिफ इच्छा होती है तो बहुत आसान है आपको सिफ एक निर्धार करना है कि अभी अपने जीवन शैली का दर्जा बढ़ाना है तुन्न होकर नहीं जीवन को पूरी तरह जीकर आनन्द उठाना है खेल, संगीत, ध्यान करना, किताबे पढ़ना, घरवलों से, दोस्तों से, दिल खोल कर बाते करना, घहरे रिष्टे बनाना, किसी जरूरत मन को मदद करना, कोई सुन्दर सा सपना देखना, एक अनोखे धे को अपने जीवन का लक्षय बनाना, और उसके लिए तन मन से कारि हो जाना, इत्यादी, अगर इस लॉक्डाउन के पिरियट में, आप ज्यादा अर्थवपूर्ण चीजे करके, आनन लुटाना सीख जाते हो, तो फिर नशीले पदार्थों के तुच्छा आनन की, आपके मन से शायद लालसाली चली जाएगी, और फिर आपके स्ट्रेस को ह आदत लग चुकी है, और दारू नहीं मिलने पे, आपके हाथ थर-thर करते हैं, नीन नहीं आती है, छिट-छिड हो जाती है, काम पे फोकस नहीं कर सकते हो, तो चिंता मत करो, ये सारी तकलीफे सिर्फ दो से पांच दिन तक रहती है, आपको सिर्फ कुछ दिन तकलीफ करता हो, उसके पास जा सकते हो, पर जो इच्छा होती रहती है, वो कैसे कम करोगे, तो उसके लिए हम जनरली पांच टिप्स बोलते हैं, पहला, डिस्ट्रैक्ट, तो दोस्तो दारू पीने की जो ये तिवर लालसा हो जाती है, तो ये स्तिती बहुत देर नहीं डिखती, ए अचानक आती है, बट पांदस मिट में चली भी जाती है, सिफ वो थोड़े समय तक आपको मन को डिस्ट्रैक्ट करना है, कोई भी और चीज, जो करने से आपको मजा मिलता हो, आप कर सकते हो, टीवी देख सकते हो, गाना सुन सकते हो, यूट्यूब देख सकते हो, कुछ दि देर तक आनन लो, और ये बात ये इच्छा मन से चली जाएगी, दूसरा, ड्रिंक वाटर, अनेक लोगों को एक दो गलास पानी पीने से ये दारू की तुरुषना चली जाती है, तीसरा, डिप ब्रेट्स, कुछ लोगों को घहरी लंबी सांसे लेने से फाइदा होता है, चौथा, डिसकस, आपके घर में किसी के साथ, या फोन करके किसी मित्र के साथ, आप डिसकस कर सकते हो, कि दारू ने आपके जिनगी में क्या किया है, आज तक क्या नुकसान हुआ है, आपको क्यो छोड़ना है, इत्यादी, इत्यादी, और फिर वो इनसान भी आपको, आप एक चित ध्यान देनी है कि आप जिन लोगों के साथ दारू पीते हो उन लोगों को फोन नहीं करना है गड़ड़ हो जाएगी और पांचवा डाइरी राइटिंग अगर मन में चलने वाले ध्वंद्व को आप लिखते हो तो भी स्पष्टता आने में मदद हो जाती है कि वाकई में आनन्द का रास्ता कौन सा है और दुख की और जाने वाला कौन सा समरुद्धी की और जाने वाला रास्ता कौन सा है और अधुगती की और जाने वाला कौन सा तो निर्णे लेने में आसान हो जाता है मन शान्द हो जाता है In short, दारू पीने की जो बीच में craving इच्छा होती है उसे control करना possible है अब सबसे important बात कि जो तिसरी category के लोग है जो लोग उने बहुत साल जिने बहुत साल से दारू की आदत है और जोने घंबीर तकलीफ हो सकती है तो उन्हें क्या क्या होता है तो उन्हें एक तो fit आ सकती है और फिर वो delirium में जा सकते हैं मतलब उन्हें समझता नहीं है कि वो फिराल कहां पे है आजू आजू कौन है उन्हें समझ नहीं आता वो बौकला जाते हैं उनका pulse BP बढ़ जाता है उनको भ्रम हो सकते हैं आँकों के सामने बड़े-बड़े कुत्ते दिखते हैं जो उन्हें मारने आ रहे हैं कानों में आवाजे आने रखती है वो डर जाते हैं उत्तेजित हो जाते हैं अगर उन्हें सही समय पे ट्रीटमेंट ना मिले तो कभी-कभी मौत भी हो सकती है इसलिए अगर कोई डिलिरियम में है तो तुरंथ अस्पताल ले जाना जरूरी है प्रभावी उप्चार उपलब्द है डरने की जरूरत नहीं है और सबसच्छा तो यही है कि हम ये डिलिरियम की स्तीती तक लोगों को जाने ही नहीं दे तो उसके लिए कुछ पॉलिटिशन्स का सुझाव है कि लोगों को दारूप पिलाते रहो ताके वो डिलिरियम तक जाएंगे ही नहीं तो इसकी जरूरत नहीं है लकिली बेंजोडाइजेपीन्स ग्रूप की कुछ दवाईयां है जो अगर पेशन्ट लेता है तो फिर उसको डिलिरियम नहीं होता है तो ये दवाईयां सिर्फ और अगर तकलीप जादा नहीं है तो फिरहाल के लिए फोन पे कंसल्टिंग करना भी अलाउड है और ग्रामिन रुगनाले के डॉक्टर्स के लिए मुझे सिर्फ कहना था कि अगर इस मामले में आपको कोई भी शंका हो तो आपके यहां के डिस्ट्रिक मेंटल हेल्फ प्रोग्राम के जो साइकेटरिस्ट है उन्हें फोन करके आप आपकी सारी शंकाए पूछ सकते हैं तो ऐसे कौन-कौन से लोग है जिने डिलिरियम होने की शक्यता जादा है पहले जिनको धारू की आदत लगकर पांच साल से जादा हो चुके है दूसरा जिनको पहले भी दारू नहीं मिलने पे फिट आई थी या घंबीर प्रकार की कोई तकलीफ हुई थी तीसरा जिन लोगों को दारू पी-पी के लिवर बिगड चुका है खुन की उल्टी हो चुकी थी पहले या पेट में पानी हो चुका था वगेर चौथा कोई भी प्रकार की अगर शारेडिक बिमारी हो इंफेक्शन हो या हाली में सरजरी हुई हो और पांचवा जो लोग वृद्ध हो चुके हैं तो इन पांच केटेगरी के लोगों ने हो सके तो डॉक्टर की मदद लेकर ही दारू छोड़नी है डॉक्टर सिर्फ चार सार दिन की दवाई देगा और विटामिन B1 का इंजेक्शन या टेबलेट देगा और ये सारी सावधानी सिर्फ शुरुवात के कुछ दिनों में बरतना ज़रूरी है अगर आपको दारू छोड़कर पांच दिन से जादा हो चुके हैं तो निश्चिंत रहिए, मजे कीजिए, आपको कोई खतरा नहीं तो अंत में दोस्तों फिर से गुजारिश करना चाहूंगा कि लॉक्डाउन के सुनहरे अवसर का फाइदा उठाईए दारू की गुलामगीरी से निकल जाईए और कोरोना से बचने के लिए खुद को फिट रखिए मैं आपके और आपके परिवार के लिए एक व्यसन मुक्त स्वस्थ, सुखी और समुरुद्ध जीवन की प्रार्थना करता हूँ और दोस्तों, दारू की वज़े से बहुत सारे परिवार दुखी है तो इस वीडियो को प्लीज शेर कीजिएगा जय हुआ